मैं दिख रहा हूं आपको? बिल्कुल बिल्कुल दिख रहा हूं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे, जो कि नया बनाया है मैंने विप्लव सर के नाम से। तो नए स्टूडेंट हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम करेंगे 15 साल से पूछे जाने वाले english pedagogy के क्वेश्चंस, यानी कि we will discuss about English pedagogy. और ये जितने भी आपके क्वेश्चंस होंगे ये वेरियस एग्जाम्स में लगातार पूछे गए हैं। तो जल्दी से आ जाएं आप। सबको नमस्कार, सबको नमस्ते। एक चीज और बताना चाहता हूं कि ये जो 10 क्वेश्चन होंगे दोस्तों, ये 10 के 10 क्वेश्चन आप लोगों को इजी लगेंगे, कुछ लोगों को, कुछ लोगों को मुश्किल लगेंगे। तो मिक्स्ड रिएक्शन देखते हैं आप लोगों का, देखता हूं कि कितने ठीक आंसर आप देते हैं। ठीक है दोस्तों, और जे आप अगर नए स्टूडेंट हैं, CTET, KVS, DSSSB, UPTET, REET, किसी भी टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये क्वेश्चंस आपका पीछा नहीं छोड़ते। बार बार 15 सालों से क्वेश्चन पूछ पूछ के पूछ पूछ के आप बच्चों का दिमाग खराब कर रखा है। तो क्यों ना ऐसे क्वेश्चंस को पहले ठिकाने लगाया जाए। इसके अलावा रही बात दूसरे सब्जेक्ट की, तो इस चैनल पर मैं वो चीजें करवाऊंगा जो आप चाहते हैं। english pedagogy आप चाहते थे, मैं लेकर आ गया। सब्जेक्ट जो हम करेंगे सीडीपी के, वो कैसे करेंगे उसके बारे में एक वीडियो पहले से मैंने बना ली है, आप लोगों से सजेशंस मांगे हैं मैंने। इस लाइव के बाद वो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। तो चलिए इस जबरदस्त सेशन को शुरू करते हैं। एक एक आंसर आपको देते हुए जाना है, जो भी क्वेश्चंस आप देखें। ठीक है स्टूडेंट, और धीरे धीरे आपके स्टूडेंट भी आ जाएंगे। और एक चीज और बताना चाहता हूं कि लगभग मुझे एक डेढ़ महीना लगेगा एक सिंगल रुपी भी कमाने में इस चैनल से, क्योंकि शुरुआत में कोई भी एडवर्टीजमेंट वगैरह नहीं आता, बहुत <laughs> काम करना पड़ता है, उसके बाद वो चालू होता है। तो इस ctet के रिगार्डिंग दोस्तों मैंने अपना पूरा टाइम, पूरी एनर्जी और सब कुछ आप लोगों के लिए ही लगा रखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं आप लोगों के साथ जुड़ पाऊँ। तो इसीलिए ये जो क्लासेज अभी एक डेढ़ महीना चलेंगी, I am not getting anything from YouTube, zero. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते चलें आप। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं और जांचता हूं आप लोगों को कि आप लोग कितने अवेयर हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं।
पहला है grammar should be taught by, यानी कि how you will teach grammar. You are you are an English teacher, then how you will teach grammar to your students, कैसे पढ़ाएंगे आप। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, गिविंग क्लियर एक्सप्लेनेशंस, यानी you will clear every doubt that they will have. बिल्कुल <laughs> डाउट तो क्लियर करेंगे ही। तीसरा है इनेबलिंग प्रैक्टिस इन कंटेक्स्ट, जो भी चीज आप पढ़ाना चाहते हैं उसकी प्रैक्टिस बच्चों से करवाएंगे उसी चीज के बारे में। जैसे कि if you want to teach what is noun, then you will make a child practice a lot of about noun, यानी कि आपको अगर नाउन पढ़ाना है तो आप बहुत सारी प्रैक्टिस उस नाउन से रिगार्डिंग बच्चे से खुद कराएंगे। Third option is asking student to learn rules, यानी कि आप बच्चे को कहेंगे कि आपको रूल्स याद करने हैं। आपको एक चीज बताना चाहता हूं, the option which have learning, which have memorizing, which have rote learning in it, that can't be the answer, यानी कि रटने वाला आंसर कभी नहीं होगा, तो थर्ड को तो वैसे ही हटा दो। Making learners do written assignments, यानी कि you will say कि आप बहुत ज्यादा रिटन असाइनमेंट करो क्योंकि हम आपको ग्रामर सिखा रहे हैं। तो what you think, what is the right answer? I आप चाहे बाद में देख रहे हो लेकिन इसके आंसर जरूर देते रहना है। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। क्या बात है, जल्दी से आंसर जा रहे हैं। चेतना, नेहा, प्रीति, ज्योति, शोभा, प्राची, पूनम, हिमांशी शर्मा, ज्योति सिंह, बिल्कुल धीरे से चलेंगे। शैंकी, अक्की त्यागी, नमस्ते, देवजीत, नीरज, साहिबा, शिवम कुमार, विक्की सिरगोहा, बहुत दिनों के बाद दिखे आप, आराधना, अशोक, वंदना, अंश, इंदु, मधु, मनीषा, संजीव, नेहा, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा। बिल्कुल ध्यान दे रहा हूं अनन्या सिंह जी कमेंट्स के ऊपर ध्यान में, जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। कई लोग बी बोल रहे हैं, ए बोल रहे हैं, आपको क्या लगता है आंसर क्या होगा? देखिए कोई भी बच्चा एक्सप्लेनेशन से नहीं सीखता, बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग से सिखाना पड़ता है। तो what should be the right answer? देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं आई, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है back to School ऐप में तो eight seven zero zero nine nine five six five one पर आप जो है मैसेज छोड़ दें। तो देखिए यहां पर आंसर आएगा option number B, enabling practice in context, यानी कि जो भी चीज आप सिखाना चाहते हैं बच्चों से ही खुद आप उसकी प्रैक्टिस कराएंगे। और एक चीज आपको मैं बताना चाहता हूं कि ग्रामर के लिए there will be no extra text book.
कोई भी टेक्स्ट बुक एक्स्ट्रा नहीं होगी, आपको लेसन्स के थ्रू ही वो पढ़ाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आप काफी कंफ्यूज होंगे। There are 44 sounds in English, out of these how many sounds are vowels and how many are consonants respectively. अब देखिए आपसे पूछा गया है कि इंग्लिश के अंदर कितने साउंड होते हैं, तो आपको बताना चाहता हूं there are 44 sounds in English. तो उसके अंदर से आपसे वोवल्स के साउंड और आपसे कॉन्सोनेंट के साउंड पूछ रखे हैं, यानी कि there are how many vowel sounds and consonant sounds in English. Then what should be your answer? There are 44 sounds in English. आप गलती पता है कहां पर करेंगे? देखिए वॉवल्स बहुत तरीके के होते हैं, आप सिर्फ ए ई आई ओ you इन पांच को गिनते हैं, ठीक है, ये तो एक ग्रुप हो गया इनका, लेकिन आंसर क्या होगा? पहले आप मुझे आंसर दीजिए, मैं जानना चाहता हूं कि आप इसका आंसर क्या देंगे। प्रसन्ना बोल रहे हैं ए, पारुल, शोभा तिवारी। यार जो जो दिल्ली के स्टूडेंट है ना उनको मैंने ब्लू साइन नहीं दिया, तो वहां से मैं आंसर नहीं देख पाता हूं कि आए हुए हैं या नहीं। तो एक दो जो स्टूडेंट है जो डेली आते हैं उनको मैं ब्लू टिक दे देता हूं। अब ये हैं, अब इनका कोई नाम पढ़ के बता दे तो मैं हजार रुपये दूंगा उसको। इसका नाम पढ़ने में नहीं आता भाई मुझे, ये हर जगह फॉलो करते हैं बच्चे। यार अनन्या जी क्या बताऊं मैं मैसेज कैसे क्यों सीन नहीं करता, तीन तीन हजार मैसेज आ जाते हैं, इसलिए दिक्कत थी। CTET अड्डा, वेरी CTET अड्डा, ये भी डेली आते हैं ना क्लास में, अब निकल गया। बिल्कुल सर ये क्वेश्चन आ चुका है मैं भी, बिल्कुल मैं सारे क्वेश्चन आपको वही कराने वाला हूं जो आपके एग्जाम में आ चुके हैं या आने वाले हैं। चलिए आंसर क्या होगा यहां पर? आंसर यहां पर होगा स्टूडेंट्स 20 एंड 24, 20 एंड 24। तो जब भी ये क्वेश्चन आए तो आपको बताना चाहता हूं मैं, इसको गलत नहीं करना है बिल्कुल भी। जो 20 होते हैं वो वोवल साउंड होते हैं और 24 consonant sound and there are 44 sounds in English. Third question क्या है? Which of the following is not true about the status of English language? What is not true about English language? यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में कौन सा ठीक नहीं है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, देखते हैं। English is a native language. अब देखिए नेटिव लैंग्वेज हो सकती है, नेटिव लैंग्वेज क्या होती है? What is native language? देखिए नेटिव लैंग्वेज का मतलब है मान लीजिए कोई इंडिया के अंदर इंग्लैंड से आया हुआ एक व्यक्ति रहता है कई सालों से, तो जो इंग्लिश होगी दोस्तों उसकी वो नेटिव लैंग्वेज होगी। Heritage language, foreign language, second language. और ये जो क्वेश्चन पूछ रखा है ना आपसे पूछ रखा है अक्रॉस द वर्ल्ड, यानी कि दूसरे देश में रहने वालों के लिए इंग्लिश क्या नहीं हो सकती। तो देखिए दूसरे देश में रहने वालों के लिए इंग्लिश नेटिव लैंग्वेज हो सकती है। जैसे कि मैंने बताया नेटिव लैंग्वेज क्या हुई कि जैसे कोई मान लीजिए इंग्लैंड का बंदा हमारे इंडिया में रह रहा हो दस साल से, तो उसकी नेटिव लैंग्वेज हुई वो, तो वो हो सकती है। फॉरेन लैंग्वेज भी हो सकती है दूसरे देश में रहने वालों के लिए। सेकंड लैंग्वेज भी हो सकती है। इंडिया के अंदर सेकंड लैंग्वेज होती है ये ज्यादातर। क्यों? क्योंकि सबसे पहली तो लैंग्वेज आप वो सीखते हैं जो आप अपने परिवार की भाषा होती है, फिर सेकंड आप इंग्लिश की तरफ भागते हैं। अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं, आजाद हो गए, लेकिन अंग्रेजी के अब भी गुलाम हैं हम, क्या करें, सैड। आपको बताना चाहता हूं एक चीज कि जितने भी ये विकसित देश हैं या जितने भी अपनी एक तगड़े देश हैं, वो इंग्लिश को यूज नहीं करते। चाइना कभी इंग्लिश को प्रमोट नहीं करता, सब कुछ चाइनीज में है। रशिया को देख लो, अपनी लैंग्वेज के पीछे पड़ा हुआ है। ये जितने भी कॉमनवेल्थ के देश हैं, यानी कि जितने भी देशों के ऊपर इन अंग्रेजों ने राज किया था, KVS पढ़ेंगे, डी ट्रिपल एस भी पढ़ेंगे तब हिस्ट्री भी बताऊंगा, तो उन्हीं देशों में ये इंग्लिश को छोड़ गए। चलिए, तो यहां पर दोस्तों हेरिटेज लैंग्वेज नहीं हो सकती। हेरिटेज लैंग्वेज होती है उनकी संस्कृति की उस जगह की लैंग्वेज। तो बताइए विदेश वालों के लिए इंग्लिश एक हेरिटेज लैंग्वेज कैसे हो जाएगी? तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहां पर English as a heritage language. अब ये नया चैनल मैंने इसलिए ही बनाया ताकि हर चीज वो करवाऊं जो आप चाहते हैं, तो बहुत बहुत नई चीजें आती रहेंगी। कंट्रोलर आप होंगे, कैसे वो आपको पता लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the study of words and their meaning is known as, यानी कि किसी भी शब्द के अर्थ की जो स्टडी होती है वो क्या कहलाती है, शब्दार्थ विज्ञान क्या कहलाता है, यानी कि the study of words and their meaning is known as semantics, linguistics, phonetics, syntax. ये सभी समझाऊंगा क्या होते हैं, एक भी नहीं भूल पाओगे, गारंटी दे रहा हूं। पंद्रह सालों से बार बार ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं अलग अलग एग्जामों में और आप गलत कराते हैं, लेकिन एक भी गलत नहीं करोगे आप, इस तरीके से आपको समझाने वाला हूं। जल्दी बताइए आंसर बताइए क्या होगा। The study of words and their meaning is also known as. बिल्कुल जी, इंग्लिश जरूर करेंगे, हर एक चीज करेंगे। कई लोग लिंग्विस्टिक बोल रहे हैं, कई लोग फोनेटिक्स बोल रहे हैं, कई सिंटेक्स बोल रहे हैं, कई सिमेंटिक्स बोल रहे हैं। क्या बात है जी, मिक्स्ड रिएक्शंस। <laughs> चलिए जी, देखिए एक एक को हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बता देता हूं सिंटैक्स क्या होता है। सिंटैक्स का मतलब होता है कैसे आप वर्ड्स को अरेंज करते हो, यानी कि ये काम आता है सेंटेंस मेकिंग में, या फिर आपको कहें अरेंजमेंट ऑफ वर्ड। लेकिन इसका मीनिंग से कोई लेना देना नहीं है। वाक्य विन्यास बोलते हैं हिंदी में सिंटैक्स को, कि किस तरीके से सेंटेंस बनेंगे, किस तरीके से सेंटेंस का अरेंजमेंट होगा, कितने प्रकार से होगा। तो सेंटेंस मेकिंग का होता है, अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स होता है। अब फोनेटिक्स देख लेते हैं। फोनेटिक्स का मतलब हुआ ध्वनि, यानी कि ये इसका लेना देना है किसी भी लैंग्वेज के अंदर जो साउंड्स होते हैं, ठीक है, उनसे लेना देना है। तो वर्ड और मीनिंग का इससे कोई लेना देना नहीं हुआ। अब लिंग्विस्टिक क्या होती है? लिंग्विस्टिक इसका आंसर नहीं होगा। लिंग्विस्टिक का मतलब होता है किसी भी लैंग्वेज की साइंटिफिक स्टडी, यानी कि scientific study of any language is known as linguistics. तो ये होती है साइंटिफिक स्टडी। इसका भी वर्ड मीनिंग से कोई लेना देना नहीं है, ये साइंटिफिक स्टडी होती है of X Y Z any language. The study of words and their meaning is known as semantics. Semantics is that science which only focus on the words and their meanings. तो ऑप्शन नंबर ए आएगा। बाकी के तीन की भी नॉलेज दे दी है ताकि आपके माइंड में क्लैरिटी आ सके। तो यहां तक अगर आप लोगों को क्लियर है तो जल्दी से मुझे बताओ कि हाँ सर बिल्कुल सारी चीजें क्लियर है, ताकि फिर मैं आगे बढ़ूं। और मैंने एक चीज नोटिस की यार कि बहुत सारे स्टूडेंट ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आपकी वजह से ये चैनल बनाया मैंने दूसरा, और इसके अंदर जो भी चीजें होती हैं उसको मैं शेयर करता रहूंगा आपके साथ। मैंने देखा कि 27% स्टूडेंट ने वीडियोस वॉच की लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो जरूर कर लीजिएगा। और जैसे मैंने आपको क्या बताया था दो दिन पहले कि जितनी मेरी एक्सपेक्टेशन है उतना ही मिलेगा। मैंने कहा था 3500 तक पहुंचेंगे और उतने तक ही पहुंचे हैं। तो आप मेरी एक्सपेक्टेशंस को कभी नहीं तोड़ते। चलिए, चाहे नीचे जाने की हो चाहे ऊपर जाने की, दैट्स ग्रेट। नहीं जी, आपको सारी चीजें पता लगी ना, सिमेंटिक्स आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
देख कैसे यस सर यस सर कह रहे हैं। मैं सोच रहा था पाँच सात हजार हो जाएंगे, लेकिन मैंने वो टोंट मार के कहा था कि पैंतीस सौ पर अटक जाएंगे, मेरे को पता था पैंतीस सौ चार हजार तक, और वही हुआ। और यस सर यस सर करके चौड़े हो रहे हैं जैसे कि मैं आपको वो कह रहा हूँ कि बहुत बढ़िया हुआ। अरे यार मजाक को भी नहीं समझते आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है etymology is, what is etymology बताइए। पहला ऑप्शन है science of pedagogy, second is science of study of language, third is science of meaning of words, या फिर science of knowing the origin of the words. What is etymology? I want to know the answer, please answer me, जल्दी से मुझे आंसर दीजिए इसका कि इसका आंसर क्या होगा। मेरा पेपर टू आपकी वजह से क्लियर हुआ पूजा जी, कॉन्ग्रेचुलेशंस। जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा। बिल्कुल जी शर्मिला जी आप करते हैं, I know. Priyanka Meena बिल्कुल जी। मैं आज बाद में जब ये लाइव देखूंगा ना अपना खुद का कि क्या दिक्कत थी इसमें, किस तरीके से बेटर करूं क्या, तो उन सब स्टूडेंट को मैं ब्लू टिक दे दूंगा जो डेली मुझे लाइव में दिखते हैं, टेंशन ना लो। ये चार पांच स्टूडेंट तो मुझे डेली दिख रहे हैं, तो उनको तो मैं ये देता हूँ। तब तक इसका आंसर दो जल्दी से। फोनेटिक साउंड रिलेटेड होता है, बिल्कुल। शर्मिला आपकी क्लास का वेट करते रहते हैं, बिल्कुल यार। अब पता है क्या बात हो रही है, देखो यार ये नया चैनल मैंने बना दिया तो अब मुझे सारी चीजें मैनेज करके चलनी होगी। अब मैं हड़बड़ाहट में जल्दी जल्दी कोई और चीज पढ़ाने लग जाऊं कैसे कैसे बिना प्लानिंग के, तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो मैं हर एक चीज अब सोच समझ के चल रहा हूँ, और इसमें घाटा मेरा ही है, मैं इतनी वीडियो नहीं डाल रहा क्योंकि दोस्तों शुरुआत में तो कुछ भी नहीं मिलता। अब ये देख के चलो कि लगभग एक महीना डेढ़ महीना मैं यहाँ पर पढ़ाऊंगा तो कुछ नहीं मिलेगा मुझे, I will get nothing out of it. लेकिन कोई बात नहीं। इसका आंसर क्या होगा? अब देखिए इसका आंसर होगा option number D, science of knowing, knowing the origin of words, यानी कि कोई वर्ड कहां से निकला है, इसकी स्टडी कहलाई जाती है इटोमोलॉजी। आपने देखा था कि ये जो मीनिंग ऑफ वर्ड्स जो था यहां पर मैंने आपको बताया था सिमेंटिक्स होता है, तो कई लोग यहां पर ऑप्शन नंबर सी देते लेकिन वो सिमेंटिक्स होगा, ठीक है। Science of study of language ये क्या होगा? ये लिंग्विस्टिक होगा, ये जो मैंने यहां पर बताया था बी वाला लिंग्विस्टिक। और साइंस ऑफ pedagogy क्या होता है? पढ़ाया कैसे जाता है, इसको सिर्फ पेडागोजी बोला जाता है, इसका कोई लेना देना नहीं है। तो आंसर यहाँ पर डी होगा, science of knowing the origin of words, यानी कि कोई वर्ड कहाँ से निकला है उसकी स्टडी। पाँच क्वेश्चन हो चुके हैं, छठा क्वेश्चन क्या है? A word gets it meaning, यानी कि किसी भी शब्द का जो मीनिंग होता है वो उसे कहाँ से मिलता है। A word gets its meaning, बताइए। अब देखिए आपको एक हिंट देता हूं, इससे पहला क्वेश्चन देखिए, science of knowing the origin of the word. तो आप याद रखना दोस्तों, एक लिंक आपको मैं यहां पर क्रिएट कर देता हूं कि किसी भी शब्द का जो ओरिजिन होता है दोस्तों, वही उस वर्ड के मीनिंग को रिप्रेजेंट करता है। अब कई बार क्या होता है कि मान लीजिए अलग-अलग, अ, वर्ड्स लिए गए हैं, जैसे कि पर्सोना, और बहुत सारे ऐसे शब्द हैं दूसरी लैंग्वेज के जो इंग्लिश में आ गए हैं। तो हर एक लैंग्वेज में दूसरी भाषा के शब्द ले लिए जाते हैं उन शब्दों के अर्थों के हिसाब से। जैसे कि आप क्या बोलते हैं, भाई मैं गारंटी लिख के देता हूं, सौ में से, अब देख लीजिए हंड्रेड में से नाइंटी एट या फिर आउट ऑफ हंड्रेड, चाहे एक्स वाई जेड किसी भी उम्र के हों और कोई हो यार, लेडीज हो जेंट हो, सब ये बोलेंगे स्कूल चले जा। हिंदी में भी स्कूल, कोई ऐसा बोलेगा पाठशाला चले जाओ, कोई नहीं बोलता। अब हमने क्या किया है, हमने उस वर्ड को दूसरी भाषा के वर्ड को ले लिया। उस वर्ड को लेने का रीजन क्या है, उसका अर्थ। तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि कोई भी वर्ड होता है उसका मीनिंग होता है उसके ओरिजिन से, याद रखना। और ये जो दूसरी लैंग्वेज में वर्ड आते हैं वो इसके मीनिंग की वजह से ही आते हैं। तो यहां पर आंसर क्या होगा, आंसर होगा आपका फ्रॉम इट्स ओरिजिन। जहां से शब्द निकलता है वहीं से उसका मीनिंग बन जाता है। ऐसा नहीं है कि यहां पे कुछ होता है वहां पे कुछ होता है, बिल्कुल नहीं, सेम सेम ही चलता है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, the first generation learners are those who are, who are first generation learners. जल्दी बताइए, चार ऑप्शन देता हूं मैं आपको, आंसर चूज करें जल्दी से। यार ईमानदारी का कोई लेना देना नहीं होता है, मैं आपको सच बताऊं तो ये ईमानदारी लेके डूब रही है मुझे पूरी जिंदगी भर, इतना भी ईमानदार नहीं होना चाहिए। अमिता सिंह जी मैं कमेंट देख रहा हूं, अब मेरी चार तो आंखें नहीं है कि आपको पढ़ाऊं भी और सारे कमेंट भी देख लूं। हेलो मोनू सक्सेना जी, कैसे हैं? जल्दी से पढ़ लो, शोभा तिवारी जी ने जैसा कहा, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा।
देखिए फर्स्ट जनरेशन लर्नर का एक क्वेश्चन और आता है कि वो किस चीज़ में सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करते हैं। तो ये जो फर्स्ट जनरेशन लर्नर होते हैं ये सेल्फ स्टडी में या इंडिपेंडेंट लर्निंग में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी महसूस करते हैं। और ये कौन होते हैं? ये वो होते हैं जो अपनी फैमिली में पहली बार स्कूल में जा रहे हो, यानी कि the first from the family who comes to the school. इनके एंसेस्टर्स, इनकी पूरी पीढ़ी में कोई भी स्कूल में नहीं गया होता, दादा परदादा पापा, उनके परदादा उनके दादा, एक्स वाई जेड कोई भी स्कूल में नहीं गया, and they are the first one who are stepping into the school. They are first generation learners, पहली पीढ़ी के शिक्षार्थी। उनको सबसे बड़ी दिक्कत क्या आएगी? What is the biggest problem they face? They will face problem in self study, in independent learning. What is in independent learning? Independent learning means learning without the help of anyone. If you will talk about a normal child, what advantage he have? If he face any kind of problem, he will go to his mother, he will go to his father, he will go to his XYZ relative and ask them to solve their problem. But in the case of first generation learner, they don't have any option. They have to solve their own problem. In the case if they are studying and they are stuck into one point which they are not able to understand, then there is no option that he or she could eliminate his doubt. यानी कि उसका डाउट क्लियर करने के लिए कोई भी नहीं होगा, इसलिए सेल्फ स्टडी करने में उन्हें सबसे बड़ी दिक्कत आती है। ये एक और क्वेश्चन था जो बार-बार एग्जाम में आपका आया हुआ है। तो चलिए यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? The first from their family to come to school. Next question देखते हैं। नेक्स्ट है a good paragraph writing in English involves, यानी कि what are the main characteristics of good paragraph in English. बताइए एक अच्छे पैराग्राफ की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, व्हाट इट शुड कंसिस्ट, इसके अंदर क्या होना चाहिए, जल्दी मुझे बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो जल्दी से आंसर जो है आप पिकअप कीजिए। Thank you so much. देखिए back to School पर अब जितने भी आप चैप्टर्स पूछ रहे हैं उनको मैं वहां पर कंटिन्यू नहीं करूंगा, यहां पर ही मैं सारी चीजें करवा रहा हूं। और सीडीपी में एक ही चीज हुई है आपकी, स्कीमा स्कीमा करवाया, उसके बाद मैंने क्यों नहीं करवाया, क्योंकि मैं आप जो बोलोगे वही करवाने वाला हूं और मैं आपसे ही पूछूंगा कि क्या क्या करवाऊं, ठीक है। तो उसके लिए मैंने पूरी प्लानिंग कर रखी है, वीडियो आ जाएगी इसके बाद जो आपको दिखेगी उसमें पूरी डिटेल है, आप टेंशन मत लो। और आपकी back to School ऐप के ऊपर पूरा काम चल रहा है। आप दोस्तों दिल खोल कर अगर, अगर इस चैनल को नहीं करोगे ना शेयर तो मामला खराब हो जाएगा, मैं आपको सच बता रहा हूं दोस्तों।
शेयर जरूर करना पड़ेगा आपको जान लगा के। बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल ठीक है। रुचि, नगमा, आशा, राजकुमारी, अबा, गुलिस्ता, भावना, प्रियंका, नीतू, CTET, पूनम, हिमांशी, शीतल, बबीता, हीरा खान, इंदू, सिमी, रूबी, शिखा, बबीता सोनी, मोनू सक्सेना, नवीन धनखड़, ठीक है भाई, पूजा, रेनू, प्राची, अश्विनी कुमार, हेलो जी, thank you, Nazia Tabassum, Bhavna Raghuvanshi. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अंजलि कुमारी जी आप शेयर करते हैं। चलिए जितने भी स्टूडेंट हैं दोस्तों थैंक यू सो मच जो आप शेयर करते हैं, इट मीन्स ए लॉट। यार बोलने वाले बहुत होते हैं, लेकिन जो रियलिटी में जो शेयर करता है वो बहुत थोड़े होते हैं। लेकिन जितने भी आप लोग हैं आई एम हैप्पी। लेकिन आपको पता है हिम्मत तो करनी पड़ेगी। देखो आइडियाज, प्रेजेंटेशन एंड कोहियरेंस, इसको क्या बोलते हैं? कोहियरेंस। कोहियरेंस का मतलब क्या होता है? क्लियर थॉट्स, यानी कि स्पष्टता। यानी कि आइडियाज का मतलब होता है कि जो विचार हैं, यानी कि किसी भी इंग्लिश के अच्छे पैराग्राफ के अंदर अच्छे विचार होने चाहिए, उसकी प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए और उसके अंदर स्पष्टता होनी चाहिए। तो option number B is the right answer. Coherence means स्पष्टता, क्लैरिटी। आइडियाज के अंदर clarity and presentation should be tip top, ये आंसर होगा यहां पर। तो ज्यादातर स्टूडेंट जो थे उन्होंने बिल्कुल ठीक आंसर दिया है। डेली यहां पर दस बजे ललित रॉय, आपका नाम लिया मैंने, आप सबके लिए मैं वो, वो गाना लगा लूंगा वो ट्रेलर में, मुझे तुमसे कितने गिले, है ना। <laughs> सबका इनाम ले दूंगा फिर मैं, टेंशन नॉट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक good paragraph writing in English, ये हो गया हमारा क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट है children can best learn a language when they having, यानी कि in which scenario a child will learn more, यानी कि एक बच्चा कब ज्यादा सीखेगा।
किस सिनेरियो में? पहला है ए गुड टेक्स्ट बुक, एक अच्छी टेक्स्ट बुक के जरिए, किताब के जरिए। पहला है ए प्रोफिशिएंट लैंग्वेज टीचर, प्रोफिशिएंट का मतलब होता है स्किल्ड, यानी कि एक अच्छा स्किलफुल टीचर। थर्ड है इनहिबिशन, यानी कि रोक टोक। अब देखिए इनहिबिशन का मतलब रोक टोक होता है, रोक टोक से तो सीख नहीं सकता। मोटिवेशन, यानी कि आप जो बच्चे को मोटिवेट करेंगे। आंसर बताइए क्या होगा? आंसर होगा मोटिवेशन। अब मोटिवेशन दो तरीके की होती हैं, आपको बताना चाहता हूं। There are two kind of motivation, one is internal, second is external. जब इंटरनल मोटिवेशन के अंदर कमी आती है, when a teacher feel that a child is not internally motivated, then he will give him external motivation, and that external motivation is known as, क्या बोलते हैं जब टीचर एक्सटर्नल मोटिवेशन देता है? रीइंफोर्समेंट, पुनर्बलन। If someone will ask you what is reinforcement, reinforcement is external motivation given by a teacher in the lack of या in the absence of internal motivation. तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ठीक होगा। कितने आंसर आए आप मुझे जरूर बता दीजिएगा। आप लोगों के लिए ये क्लासेस चलती रहेंगी, 10 बजे की क्लास तो डेली होगी। अब देखिए कल इंटरनेट कनेक्शन था नहीं तो मैंने एक वीडियो डाल दी थी 10 बजे की, जिसमें मैंने कंपेयर कर रखा है आपकी सेल्फ स्टडी को किससे, कोचिंग जाने से। तो वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो देख लीजिए। दूसरी बात, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए। अगली बात, back to School की एंड्रॉइड एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल की है, कर लीजिए। और इस चैनल के लिए आपका सपोर्ट मुझे चाहिए, क्योंकि दोस्तों कुछ नहीं कमा रहा हूं मैं यूट्यूब से। I am earning zero right now. जितनी भी जगह पर मैं एक्स वाई जेड काम कर रहा था और तो वो भी मैंने छोड़ दिया है। ठीक है यार, सबके अपने अलग थॉट होते हैं, सबके अपने अलग थॉट होते हैं, लेकिन इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा। और सपोर्ट तब होगा दोस्तों जब आप शेयर करेंगे। विदाउट शेयर कुछ नहीं हो सकता। अकेला मैं कितनी 10 क्लास बना लूं, एक बना लूं, कुछ नहीं होगा जब तक आप शेयर नहीं करेंगे। और आप शेयर इसलिए नहीं करते ज्यादातर कि मेरे एक के करने से क्या होगा, छोड़ना, दुनिया कर रही होगी, सब ऐसा सोचते हैं। तो बी द वन जो सपोर्ट करे तो जरूर करे, और अच्छा लगा तभी करे। अगर आपको ये लगता है कि वीडियो अच्छी नहीं है तो नहीं करे, जब आप रियलिटी में समझते हो कि वीडियो इज गुड तभी। तो चलिए दोस्तों, जल्दी आप लोगों से मिलता हूं, टेक केयर। और जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ मिलकर ये कहा था कि हर एक स्टूडेंट अब साक्षी होगा, गवाह होगा कि कैसे जीरो से हमने दोबारा से शुरू करके हम दोबारा से शिखर तक पहुंचेंगे, शून्य से शिखर की ओर दोबारा से चलूंगा दोस्तों मैं। बहुत सारी दिक्कतें आएंगी, बहुत सारी मुश्किलें आएंगी, कई बार सेल्फ डाउट भी होगा, कई बार बहुत सारी चीजें होंगी, बट आई विल ओवरकम, बिल्कुल ओवरकम करूंगा। और इसका रिजल्ट यही है, योर लव जो आप मुझे दिखाते हैं। कोई बात नहीं दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं इससे भी ज्यादा जबरदस्त क्लास के साथ और इससे भी ज्यादा और एक्टिव होकर। Thank you so much, take care.
कमेंट जरूर छोड़े अपना एक प्यारा सा।